फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous English poet Alexander Pope की एक मॉक एपिक पोएम के बारे में, जिसका नाम है the Rape of the Lock. ये पोएम जो है ये कई बार पब्लिश की गई है। सबसे पहले इसे 1712 में पब्लिश किया गया था और फिर बार बार इसे एडिट करके इसमें लाइंस ऐड करके इसे रीपब्लिश किया गया। लेकिन जो फाइनल फॉर्म बना इस पोएम का उसे 1717 में पब्लिश किया गया था और उसे ही हम सभी आज भी पढ़ते हैं। फ्रेंड्स, ये जो पोएम है ये एक मॉक हीरोइक नैरेटिव पोएम है। मॉक हीरोइक ऐसी पोएम्स को कहा जाता है जिसमें जो मेजर कैरेक्टर्स होते हैं उन्हें मॉक किया जाता है, यानी जो भी वो हरकत करते, जो भी उनकी एक्शंस होती हैं, उनका मजाक उड़ाया जाता है। और नैरेटिव पोएम यानी ऐसी पोएम जिसमें एक स्टोरी या एक इंसिडेंट को बताया जाता है। तो इस पोएम में भी एक स्टोरी बताई जा रही है और ये जो स्टोरी है ये एक रियल इंसिडेंट से इंस्पायर्ड है, यानी एक सच्ची घटना से प्रेरित होकर ये पोएम जो है वो बताई गई है। अब पोएम को समझने से पहले हम इस इंसिडेंट के बारे में जान लेते हैं। ये इंसिडेंट है पोप के ही समय से रिलेटेड और उस समय में दो इम्पॉर्टेंट कैथोलिक फैमिलीज़ थी। इन दोनों इम्पॉर्टेंट कैथोलिक फैमिलीज़ के दो इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर्स से ये पूरी घटना जुड़ी हुई है। पहली फैमिली जो थी उसमें एक बहुत ही ब्यूटीफुल यंग लेडी थी जिनका नाम था एराबेला फर्मर, और दूसरी फैमिली में एक लॉर्ड थे जिनका नाम था लॉर्ड पीटर। अब ये जो लॉर्ड पीटर थे ये अराबेला फर्मर के सूटर थे, उन्हें पसंद करते थे, लेकिन ये जो अराबेला थी वो उन्हें पसंद नहीं करती थी और जो भी लव प्रपोजल्स ये भेजते थे लॉर्ड पीटर उनकी तरफ, उन्हें रिजेक्ट कर देती थी। और इस तरह से कह सकते हैं इनके बीच में जो प्यार था वो आगे नहीं बढ़ पा रहा था। लेकिन यहाँ पर इन सभी चीज़ों के बीच में एक बहुत ही अजीब सी घटना हम कह सकते हैं घटी, और वो घटना ये थी कि लॉर्ड पीटर जो थे उन्होंने अराबेला फर्मर के बालों की एक लॉक यानी एक लट जिसे कहते हैं वो कट कर दी, कैंची से कट कर दी, वो भी बिना इनकी परमिशन से। और इससे क्या हुआ, इन दोनों फैमिलीज़ के बीच में बहुत बड़ा झगड़ा शुरू हो गया और ये झगड़ा धीरे धीरे बढ़ता चला जा रहा था। तो जब ये झगड़ा बहुत ज़्यादा बढ़ गया, काबू से बाहर हो गया, तो पोप के एक फ्रेंड थे जिनका नाम था जॉन कैरल। उन्होंने आकर के पोप से कहा कि एक काम करो, तुम एक ऐसी पोयम, एक ऐसी इंसिडेंट के बारे में डिस्क्रिप्शन लिखो इस इंसिडेंट के बारे में कि ये दोनों फैमिलीज़ जो हैं इनके बीच का ये झगड़ा दूर हो जाए और इन्हें दिखाई दे कि ये कितनी छोटी सी बात पर लड़ रहे हैं, एक बाल की लट पर इतना ज़्यादा झगड़ा करना सही नहीं होगा। और तभी ये जो Alexander Pope थे उन्होंने यहाँ इस पोएम को लिखा था लेकिन इस पोएम को थोड़ी और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए इन्होंने काफ़ी ज़्यादा इसे एडिट किया, इसे एक मॉक पोएम बना दिया, बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाया गया है कैरेक्टर्स का। और साथ ही इसमें क्या हुआ है, इसमें माइथोलॉजी ऐड की गई है, यानी इसमें नोम्स और सिल्फ्स इन सभी को ऐड किया गया है। तो आप इसे और आगे जब मैं बताऊंगी पोएम तब आप इसे और बेहतर समझेंगे। अब फ्रेंड्स अगर बात करें Alexander Pope के बारे में तो उनका जन्म हुआ था ट्वेंटी फर्स्ट मई 1688 में और उनकी डेथ हुई थी थर्टी मई 1744 में। वो अपनी सटायरिकल और डिस्कर्सिव पोइट्री के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं और साथ ही अर्ली एटीन सेंचुरी के one of the most famous English poets में वो गिने जाते हैं। उनकी फेमस वर्क्स में the Rape of the Lock, the Dunciad and essay on criticism ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब आगे बढ़ते हैं और इस पोएम को समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स इस पोएम को समझने से पहले हमें इसके कुछ कैरेक्टर्स के बारे में जानना होगा। पहला कैरेक्टर है बेलिंडा का, जो कि अराबेला फर्मर की एक रिप्रेजेंटेशन है। ये बेलिंडा बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है और आगे चलकर इसी के बालों की लट को काट दिया जाएगा। सेकेंड कैरेक्टर है लॉर्ड बैरन का, जो कि लॉर्ड पीटर का एक रिप्रेजेंटेशन है। ये बेलिंडा का एक सूटर है और आगे चलकर यही बेलिंडा के बालों की लट को काट देगा। नेक्स्ट कैरेक्टर है कैरल का, जो कि पोप के फ्रेंड जॉन कैरल का एक रिप्रेजेंटेशन है। इसी जॉन कैरल ने पोप को ये पोएम लिखने को कहा था। अगला कैरेक्टर है शौक का, जो कि बेलिंडा का लैब डॉग है, यानी बेलिंडा का पालतू कुत्ता है। बेलिंडा इसे लेकर हर जगह घूमा करती है। अगला इम्पॉर्टेंट कैरेक्टर है क्लैरिसा का। ये जो क्लैरिसा है ये एक वुमेन है, बेलिंडा की क्लोज फ्रेंड कह सकते हैं, लेकिन ये क्या करती है, ये बैरन को वो सिजर्स देती है, वो कैंची देती है जिससे बेलिंडा के बालों की लट काटी जाएगी। अगला और एक कैरेक्टर है जिसका नाम है थैलेस्ट्रिस, और ये बेलिंडा की बहुत ही क्लोज फ्रेंड है। जब बेलिंडा के बालों की लटों को काटा जाएगा तो ये बेलिंडा का साथ देगी, उसके साथ दुख मनाएगी और उसकी तरफ से फाइट करेगी। नेक्स्ट कैरेक्टर है सर प्लूम का, जो कि थैलेस्ट्रिस के लवर हैं, लेकिन ये बैरन के ज़्यादा क्लोज फ्रेंड है और इसीलिए ये जो झगड़ा शुरू होगा इसमें ये बैरन का साथ देंगे। अब फ्रेंड्स ये तो सारे ह्यूमन कैरेक्टर्स थे, इसके अलावा कुछ माइथोलॉजिकल कैरेक्टर्स हैं, यानी कुछ स्पिरिट्स हैं, उनके बारे में भी हमें जानना होगा। फ्रेंड्स पहला कैरेक्टर है एरियल का, जो कि बेलिंडा का गार्जियन सिल्फ है, यानी हम कह सकते हैं कि बेलिंडा की रक्षा करना इसकी जिम्मेदारी है और इसके साथ बहुत सारे और भी सिल्फ्स हैं, इनके पास एक पूरी आर्मी है और उन सब का काम है कि वो बेलिंडा की देखभाल करे। अब किसी सिल्फ का काम है कि वो बेलिंडा के कानों के झुमके की रक्षा करेगा, कोई उसकी लिपस्टिक की रक्षा करेगा, कोई उसकी ड्रेस की रक्षा करेगा। इस तरह से हर एक सिल्फ का अपना अपना काम है।
नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है उम्ब्रियल का, जो कि क्या है, एक चीफ नोम है। नोम हम कह सकते हैं एक शैतानी बौना जो होता है उसे नोम कहा जाता है। और ये क्या करता है, ये आगे चलकर पोएम में बेलिंडा की परेशानियों को, उसकी दुख को और भी ज़्यादा बढ़ाता है अपने मैजिक से। तो हम इन सभी कैरेक्टर्स को और बेहतर समझेंगे जब हम इस पोएम को समझेंगे। फ्रेंड्स, इस पोएम की शुरुआत होती है और शुरुआत की लाइनों में ही पोप जो है वो कहते हैं कि a dire offence has been committed, यानी एक बहुत बड़ी क्राइम, एक बहुत बड़ी दुर्घटना घटी है। और फिर खुद आगे जा कर के यहाँ पर पोइट कहते हैं कि say what strange motive goddess could compel a well bred lord to assault a gentle belle. यानी ऐसा कौन सा रीज़न हो सकता है, ऐसी कौन सी इंस्पिरेशन रह सकती है गॉडेस, आप मुझे बताइए कि एक वेल ब्रेड लॉर्ड, एक अच्छे फैमिली से बिलोंग करने वाला जो लॉर्ड होगा वो क्या करेगा, असॉल्ट करेगा, हमला करेगा, फ़ायदा उठाएगा एक जेंटल बेल का, एक सिंपल सी विमेन का। यहाँ पर एक सिंपल सी विमेन का कह सकते हैं फ़ायदा उठाया गया है, उस पर हमला किया गया है, किसके द्वारा, तो एक अच्छे घर से बिलोंग करने वाले एक लॉर्ड के द्वारा। अब इसके पीछे का क्या रीज़न हो सकता है ये आप मुझे बताइए गॉडेस। और इतना बताने के बाद क्या करते हैं पोप जो हैं वो इस पोएम में जो स्टोरी है उसे स्टार्ट करना शुरू करते हैं। हमें सबसे पहले बताया जाता है कि बेलिंडा जो कि हमारी मेजर कैरेक्टर है वो क्या कर रही है, वो सो रही है और अपनी नींद में ही उसे एक सपना आता है जिसमें जो उसका गार्जियन सिल्फ है एरियल, जो मैंने आपको पहले ही बताया था, एरियल इसका गार्जियन सिल्फ है और इसका काम है कि ये बेलिंडा की रक्षा करे। ये बेलिंडा के सपनों में आता है और आकर उसे बताता है कि कोई बहुत ही बुरी घटना घटने वाली है, इसलिए तुम सतर्क रहना। क्या होने वाला है ये तो मैं नहीं देख सकता, लेकिन कुछ बुरा होने वाला है और तुम्हें सतर्क रहना चाहिए। अब यहाँ पर बताया जाता है कि बेलिंडा जो है इसके बाद जग जाती है, या कह सकते हैं इसका जो लैप डॉग है शौक, ये आता है और इसका फेस लिक करके इसे जगा देता है। लेकिन जागने के बाद क्या होता है, ये जो बेलिंडा है ये एरियल की वार्निंग को पूरी तरह से भूल चुकी है। इसे बिल्कुल भी ध्यान नहीं गया कि एरियल ने इसे क्या समझाया था। ये तो अपने में मस्त है और जाकर अपनी मेड बेटी के हेल्प से ये शाम की पार्टी के लिए तैयार होना शुरू कर देती है। यानी सुबह उठा और इसने अपना मेकअप शुरू कर दिया। यहाँ पर बताया गया है कि जो विमेन थी इस समय की, उनके पास करने को कुछ नहीं था। वो क्या करती थी, वो सिर्फ मेकअप करती थी और पार्टीज़ अटेंड करती थी। टी पार्टी या इस तरह की पार्टीज़ में ही इनका पूरा समय बीत जाता था।
अब यहाँ पर आगे हमें बताया जाता है कि ये जो बेलिंडा है, इसके जो गार्जियन सिल्फ्स हैं, सिर्फ एरियल ही नहीं और भी बहुत सारे सिल्फ हैं इसके साथ, तो ये क्या करते हैं, ये बेलिंडा के तैयार होने में इसकी हेल्प करते हैं। ये सारे सिल्फ जो है ये वैसे तो बेलिंडा को दिखाई नहीं देते हैं, लेकिन ये जो मेड है बेटी, इसकी बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहे हैं ये सभी सिल्फ। और ये हमें कुछ लाइंस में बताया जाता है। ये सिल्फ क्या करते हैं, These set the head and those divide the hair, some fold the sleeves whilst other plait the gown. यानी कुछ क्या करते हैं, उसके हेड को सेट करते हैं, कुछ उसके बालों को बांटते हैं, कुछ उसके ड्रेस की जो स्लीव है उन्हें सही करते हैं, फोल्ड करते हैं, और कुछ उसके गाउन को प्लेट करते हैं। यानी बेलिंडा जो है उसकी खूबसूरत दिखने में सिर्फ उसकी मेड का हाथ नहीं है, बल्कि जो उसके गार्जियन सिल्फ्स हैं वो भी उसकी बहुत मदद कर रहे हैं। और इन सभी चीज़ों के बीच में हमें बताया जाता है बेलिंडा के टू लॉक्स ऑफ हेयर के बारे में, यानी बालों के दो लट के बारे में, जो कि उसके माथे पर गिरते हैं और बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगते हैं। बेलिंडा की खूबसूरती को और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाने में और भी ज़्यादा उसे ब्यूटीफुल दिखाने में उन बालों की लटों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। अब इसके बाद जो पोएट हैं उनका डायरेक्शन जो है वो बेलिंडा से हट जाता है और बेलिंडा के एक सूटर पर चला जाता है जिसका नाम है बैरन। ये बेलिंडा के वन ऑफ द सूटर्स में से एक है और बेलिंडा को बहुत ज़्यादा पसंद करता है, लेकिन इसका ध्यान सबसे ज़्यादा अगर किसी चीज़ की तरफ है तो वो है बेलिंडा के बालों की उन दो लटों की तरफ, और वो चाहता है कि वो उन दो लटों में से एक को स्टील कर ले, उनमें से एक को क्या करे, वो छीन ले, उसे अपना बना ले। और इसके लिए उसे क्या करना पड़ेगा ये सोचकर वो क्या करता है, एक तरह से कह सकते हैं एक प्रेयर करता है, हिंदी में कहें तो एक हवन करवाता है, और उसमें क्या करता है, and all the trophies of his former loves with tender billet dogs he lights the pyre and breathes three amorous sighs to raise the fire. यानी उसमें क्या करता है, all the trophies of his former loves, जो भी उसके पिछले प्यार से उसे ट्रॉफीज़ मिली थी, जो लव लेटर्स, जो गिफ्ट्स मिले थे, उन सबको यूज़ करता है। और with tender billet dogs he lights the pyre, और उन सबको क्या करता है, उन सब का यूज़ करके उन सब में आग लगाकर वो एक फायर जलाता है और उस फायर के थ्रू वो प्रे करेगा। And breathes three amorous sighs to raise the fire, और तीन बार क्या करता है, साइज करता है, यानी आहें भरता है ताकि वो जो आग है वो और भी ज़्यादा आगे बढ़े, वो और भी ज़्यादा फैले। तो इस तरह का हम यहाँ पर कह सकते हैं एक सिनेरियो है जिसके थ्रू ये जो बैरन है ये थोड़ी पावर लेने की कोशिश कर रहा है ताकि वो बेलिंडा के बालों की लटों को काट सके।
उधर ये जो एरियल है, इसने तो पहले ही देख लिया है कि कुछ गलत होने वाला है बेलिंडा के साथ, और इसने ये भी देख लिया है कि बेलिंडा इसकी बातों पर ध्यान नहीं दे रही है। तो इसने अपनी फ्रेंड जो भी सिल्फ्स हैं, जो भी गार्जियन स्पिरिट्स हैं, उन सभी को बुलाया और उन्हें वो समझा रहा है कि आज बेलिंडा के साथ कुछ गलत हो सकता है। और उसमें क्या कुछ गलत हो सकता है, ये बहुत ही हम कह सकते हैं ह्यूमरस के साथ, ह्यूमर के साथ हमें बताया गया है। Whether the nymph shall break Diana's law or some frail china jar receive a flaw, or stain her honor or her new brocade, forget her prayers or miss a masquerade, or lose her heart or necklace at a ball. यानी यहाँ पर दो अलग अलग टाइप की चीज़ों को कंपेयर किया जाता है। स्टेन हर ऑनर और हर न्यू ब्रोकेड, यानी या तो वो अपनी इज्जत पर धब्बा लगा सकती है या अपने नए ब्रोकेड जो उसका नया ड्रेस है उस पर धब्बा लगा सकती है। तो यहाँ पर पोएट दिखाना चाहते हैं कि उस समय की औरतों के लिए उनकी ड्रेस और उनकी इज्जत दोनों बिल्कुल एक ही बराबर थी। या वो अपना प्रेयर करना जो भगवान से प्रे करती है उसे भूल सकती है, या किसी मैस्करेड एक पार्टी में जाना भूल सकती है। ये दोनों भी एक समान चीज़ें हैं एक वुमेन की लाइफ में। और लूज़ हर हार्ट और नेकलेस एट अ बॉल, यानी या तो वो अपना दिल खो सकती है या वो अपना नेकलेस खो सकती है। एक वुमेन की लाइफ में उसका दिल और उसका नेकलेस दोनों क्या है, बिल्कुल एक समान हैं। तो इस तरह से पोप जो है वो विमेन लाइफ का यहाँ पर मजाक उड़ा रहे हैं कि इनकी लाइफ में जो ये कह सकते हैं फ़न एक्टिविटीज़ हैं ये उतनी ही इम्पॉर्टेंट रह गई हैं जिनकी अपनी खुद की जो पर्सनल लाइफ है वो है। अब ये सारी जो सिल्फ्स हैं ये बिल्कुल रेडी हैं बेलिंडा को प्रोटेक्ट करने के लिए, और इनकी प्रोटेक्शन के साथ क्या होता है, बेलिंडा जो है वो टेम्स नदी को पार करती है और हैम्पटन कोर्ट पहुंचती है जहां पर ये पार्टी होने वाली है। हैम्पटन कोर्ट पहुंचने पर वहां पर पहले से ही बहुत सारे लॉर्ड्स एंड लेडीज़ हैं जो पहले से बेलिंडा को जानते हैं, और बेलिंडा क्या करती है, इनके इनविटेशन पर एक कार्ड गेम खेलती है जिसे ओम्ब्रे कहा जाता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर इस कार्ड गेम को भी बहुत ही ज़्यादा इलस्ट्रेटिव वे में डिस्क्राइब किया गया है और ऐसे दिखाया जा रहा है मानो कार्ड्स गेम नहीं हो रहे हैं बल्कि जंग लड़ी जा रही है। अब इन सब के बीच में क्या होता है कि ये जो बैरन है इसका ध्यान बार बार बेलिंडा की बालों की लटों पर है और उसे इसकी बाल की लटों को काटना है। उसी समय क्लैरिसा नाम की एक वुमेन आती है और वो बैरन को उसका हथियार देती है। वो हथियार क्या है तो अ पेयर ऑफ सिजर्स, कैंची देती है जिससे ये जो बैरन है ये बेलिंडा के बालों की लटों को काटेगा।
अब यहाँ पर बताया जाता है कि जितने भी सिल्फ्स हैं उन्हें पहले ही पता चल जाता है, वो देख लेते हैं कि बैरन के हाथ में कैंची है और वो बेलिंडा के बालों को काटने वाला रहेगा और वो बेलिंडा को होशियार करने की कोशिश करते हैं। लेकिन बेलिंडा जो है वो अपनी फ़न एक्टिविटीज़ में इतनी ज़्यादा बिजी है कि उसका ध्यान वहाँ पर नहीं जाता। अब यहाँ बताया जाता है कि बैरन जो है वो तीन बार बेलिंडा के बालों की लटों को काटने की कोशिश करता है, लेकिन ये जो सिल्फ्स हैं ये बार बार उसकी बालों की लटों को बचा देती हैं, कभी ज़ोरों से हवा करके, कभी उसी समय बेलिंडा को मोड़ कर। लेकिन आखिरकार क्या होता है, बैरन जो है वो उसके बालों की एक लट को काट ही देता है। और ऐसा करने से रोकने की एक सिल्फ जो है वो कोशिश भी करती है कि वो उसे रोके, लेकिन इस बीच में क्या होता है, बैरन उस सिल्फ को भी कैंची से कट कर देता है। लेकिन चूंकि वो एक स्पिरिट है तो उसकी डेथ नहीं होती, बल्कि वो दोबारा से जुड़ जाती है। यानी आखिरकार यहाँ पर बैरन ने जो चाहा था वो उसे मिल ही गया। बेलिंडा के बालों की लट को काट दिया गया और अब ये जो बेलिंडा है ये बहुत ज़्यादा दुखी है और इसका टैंट्रम जो हम कह सकते हैं, इसका जो दुखी होना, इसका रोना धोना अब ये शुरू हो चुका है। अब ये जो बेलिंडा है ये बहुत ज़्यादा दुखी हो चुकी है और जा कर के ये अपनी जो फ्रेंड है जिसका नाम है थैलेस्ट्रिस, ये जाकर उसकी बाहों में रो रही है और बता रही है कि किस तरह इसके साथ ज़बरदस्ती हुई और इसके बाल की लटों को बिना इसकी परमिशन के काट लिया गया। अब यहाँ पर फ्रेंड्स एक दूसरे मिथोलॉजिकल क्रिएचर के बारे में बात होता है। अभी तक हमने सिर्फ देखे जो गार्जियन स्पिरिट्स थे, लेकिन अब यहाँ पर इंट्रोडक्शन होता है एक नोम का जिसका नाम है उम्ब्रियल। और इसका काम क्या है, ये लोगों को परेशानियाँ देता है, उनके दुखों को बढ़ाता है, ये उम्ब्रियल का काम है। तो जब ये बेलिंडा की हालत को देखता है तो ये क्या करता है, ये एक जर्नी करता है और केव ऑफ स्प्लीन जाता है, जहाँ पर सारे नोम्स जो हैं, सारे जो बुरे बौने हैं, उनकी क्वीन बैठी है और उससे जाकर एक गिफ्ट लेता है। उस गिफ्ट में क्या है ये भी यहाँ पर हमें पोप ने बताया है। There she collects the force of female lungs, sighs, sobs and passions and the war of tongues. A wild neck she fills with fainting fears, soft sorrows, melting griefs and flowing tears. यानी यहाँ पर उस उम्ब्रियल को क्या कुछ मिला वो बताया जा रहा है कि फीमेल लंग्स में जो ताकत होती है ज़ोर ज़ोर से चिल्लाकर रोने की, उसने वो लिया, जो आहें थी, जो सॉब्स यानी सुबकना था, और जो वॉर ऑफ टंग्स थी यानी मुंह से ज़ोर ज़ोर से लड़ना, एक दूसरे को गालियाँ देकर बुरा भला कहकर, ये सब कुछ उसने कलेक्ट किया। और फिर उसने क्या किया तो फेंटिंग फियर्स यानी इतना डर जाना कि बेहोश हो जाना, जो छोटे छोटे दुख हैं, आंसू, फ्लोइंग टीयर्स, बहते हुए आंसू, ये सभी चीज़ें क्या की उस नोम जिसका नाम उम्ब्रियल था, उसने उस केव ऑफ स्प्लीन से कलेक्ट की और फिर वो उड़कर वापस से बेलिंडा के पास आया। बेलिंडा पहले से ही मैडम थेलिस्ट्रिस की बाहों में रो रही थी, तो उम्ब्रियल ने क्या किया, वो सारी चीज़ें जो उसने कलेक्ट की थी ये बेलिंडा और उसकी फ्रेंड थैलिस्ट्रिस उन दोनों पर पूरी तरह से डाल दिया। और अब ये दोनों जो हैं इनकी जो इमोशंस हैं ये हाइटेंड हो चुकी हैं, बहुत बुरा फील हो रहा है इन्हें, और अब इनका जो गुस्सा है वो भी कह सकते हैं धीरे धीरे ऊपर बढ़ता चला जा रहा है। अब यहाँ पर एक झगड़ा शुरू हो जाता है। यहाँ जितनी भी लेडीज़ हैं ये बेलिंडा का साइड ले लेती हैं, जितने भी लॉर्ड्स हैं वो बैरन का साइड ले लेते हैं और इनके बीच में यहाँ पर एक जंग शुरू हो जाती है। इस जंग के हथियारों के बारे में बताया गया है कि जो लेडीज़ हैं उनके हथियार क्या हैं, तो वो फैंस, जो छोटे-छोटे पंखे, जो हाथ के पंखे होते हैं जिनसे वो हवा करती थी, वो उनके हथियार हैं। और बैरन्स के हथियार क्या हैं, तो जो कैप्स वो पहनते थे, जो वॉकिंग स्टिक्स वो रखते थे, और साथ ही जो पिंच ऑफ स्नफ, जो सुंघनी की डिब्बियाँ उनके पास रहती थी, ये सब जो लॉर्ड्स हैं उनका हथियार था। साथ ही बेलिंडा जो है उसके दुख बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, उम्ब्रियल के डाले हुए चीज़ों के कारण और भी ज़्यादा उसके इमोशंस बढ़ते चले जा रहे हैं। अब ये जो क्लैरिसा थी जिसने ये कैंची दी थी लॉर्ड बैरन को, वो बीच में आती है और वो इन लोगों को शांत कराने की कोशिश करती है। कहती है कि ये सब चीज़ मजाक की तरह लो, इतनी दुखी होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन कोई उसकी बात को नहीं सुनता, बल्कि यहाँ पर झगड़ा बढ़ता चला जाता है, गाने गाए जा रहे हैं गुस्से से भरे हुए और तर्कों का भी यूज़ किया जा रहा है, और इस तरह से हम कह सकते हैं ये झगड़ा, ये जंग बढ़ती चली जा रही है। बेलिंडा जो है वो बैरन से लड़ती है और बैरन को एक तरह से कह सकते हैं ओवर पावर कर लेती है, बैरन के ऊपर काबू पा लेती है और उसकी नाक में उसी की सुगनी की डब्बी से ढेर सारा स्नफ भर देती है। और अब वो बैरन से कहती है कि वो उसके बालों की लटें उसे वापस करे। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम क्या शुरू हुई है कि वो बालों की लटें कहाँ गई, जो लट काटी गई थी वो कहाँ गई, ये किसी को नहीं पता, किसी को भी ये लट नहीं मिल रही। और बेलिंडा जो है उसका अब रो रो कर बुरा हाल हो चुका है। लेकिन यहाँ पोएम की एंड आती है और पोएट हमें समझाते हैं कि बेलिंडा को उदास होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ज़रूर ही उसकी जो बाल की लट थी वो ऊपर हेवन में चली गई होगी और तारों के बीच जाकर वो भी क्या हो गई होगी, एक स्टार, एक कॉन्स्टलेशन बन गई होगी। और फ्रेंड्स यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। फ्रेंड्स ये जो पोएम थी ये एक बहुत ही छोटे से इंसिडेंट पर लिखी गई है, लेकिन जिस तरह से पोप ने इसे लिखा है, इसमें मिथोलॉजिकल क्रिएचर्स का यूज़ किया गया है और जिस तरह से इस छोटे से झगड़े को उन्होंने इतनी बड़ी बात बना करके दिखाया है। ये क्या करती है, ये इस पोएम को एक फेमस मॉक एपिक बनाती है। उन्होंने बाद में एक लेटर भी लिखा था एराबेला फर्मर को, ये कहते हुए कि मैंने ये पोएम जो लिखा है मैं आपका मजाक नहीं उड़ाना चाहता हूँ, आपने देखा होगा किस तरह से मैंने माइथोलॉजी का यूज़ किया है, और मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि भले ही प्रेरणा आपसे मिली है, लेकिन जो मेजर कैरेक्टर है बेलिंडा का, वो आपको बिल्कुल भी डिनोट नहीं करती है, बस आपसे जो ब्यूटी है उसमें मैच करती है, बाकी उसका आपसे कोई लेना देना नहीं है। लेकिन इस बात को हम झुटला नहीं सकते हैं कि ये पूरी तरह से एराबेला फर्मर पे ही बेस्ड है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये वीडियो ख़त्म होती है। चूँकि ये पोएम बहुत ही ज़्यादा लंबी है तो मैं इसे लाइन टू लाइन एक्सप्लेन नहीं कर सकती हूँ। आप प्लीज़ एक बार इस पोएम की टेक्स्ट को पढ़िए और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करिए। अगर मुझे ज़रूरत लगी तो मैं इस टॉपिक पर एक दूसरी वीडियो बनाऊंगी जिसमें अगर आपके कुछ डाउट्स बचे रह जाएंगे तो मैं उसे ज़रूर क्लियर करूँगी। तो फ्रेंड्स, ये थी Alexander Pope की poem The Rape of the Lock. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।